कोरोना वायरस के कारण अब तक आईपीएल टलता रहा, लेकिन अब क्रिकेट जगत के प्रेमियों के लिए अच्छी खबर आ रही है। जी हां आईपीएल के तेरहवें सीजन करवाने के लिए बीसीसीआई ने विचार शुरू कर दिया है। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार आईपीएल इस बार 25 सितंबर से एक नवंबर के बीच कराया जा सकता है। हालांकि अभी इस पर कोई आधिकारिक टिप्पणी नहीं की गई है। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार कोरोना से जंग जीत जाने के बाद बीसीसीआई आईपीएल करवा सकता है, लेकिन इसके लिए ज़रूरी है कि देश को कोरोना वायरस से पूरी तरह मुक्ति मिले, तभी दर्शक और खिलाड़ी अपने पसंदीदा खेल का आनंद उठा पाएंगे। वहीं आईपीएल के एक फ्रेंचाइजी अधिकारी का कहना है कि वो लोग आगे की रणनीति पर काम कर रहे हैं और उनकी नज़रें सितंबर के आखिर से नवंबर के बीच के समय पर टिकी हुई है, क्योंकि लीग शुरू करने को लेकर एक महीने की प्लानिंग भी चाहिए होगी। उन्होंने कहा कि हमें बताया गया है कि हमें इन तारीखों को देखकर रणनीति बनानी चाहिए, बल्कि हम इसी बात को ध्यान में रखकर अपनी नीतियां बना रहे हैं। लेकिन फिर भी इस पर आखिरी फैसला तभी किया जा सकता है जब देश में कोरोना वायरस के मामलों में सुधार आए। वहीं टी ट्वेंटी विश्व कप को लेकर भी कई तरह के विचार चल रहे हैं। लोग चाहते हैं कि मौजूदा हालात को देखते हुए इसे स्थगित कर देना चाहिए। बता दें कि टी ट्वेंटी विश्व कप इसी साल ऑस्ट्रेलिया में 18 अक्टूबर और 15 नवंबर के बीच खेला जाना है। वहीं इस पर ऑस्ट्रेलिया की टी ट्वेंटी टीम के कुछ खिलाड़ियों ने कहा कि इन्हें इस निर्धारित समय पर विश्व कप के होने की उम्मीद नहीं है। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.